हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। बहुत बच्चे ये सवाल कर रहे हैं, क्या सर हम D.EL.Ed में Admission करने के बाद में क्या हम फंस गए हैं? क्या हमें D.EL.Ed में Admission नहीं करना चाहिए था? क्या D.EL.Ed करने से आ, हमें बहुत सारे नुकसान हो सकती हैं लाइफ में आगे चल करके? ये बहुत बड़ा सवाल है और ये सवाल बहुत सारे बच्चों के द्वारा किया भी गया है। पूछ रहे हैं, कमेंट्स में पूछ रहे हैं, बहुत सारे वीडियोस के कमेंट में जाते हैं और पूछते हैं क्या सर हमें D.EL.Ed करना नहीं चाहिए था, या फिर क्या हम D.EL.Ed करने के बाद में क्या आ, हमें जो सुविधा मिलने वाली थी आगे में वो सुविधा हमें क्या नहीं मिलेंगी। तो इसी विषय में आपसे हम बात करेंगे और जानेंगे कि क्या D.EL.Ed बेटर है या फिर B.Ed बेटर है। क्या आपको D.EL.Ed करना चाहिए या फिर आपको B.Ed करना चाहिए, या फिर क्या आपने D.EL.Ed करके अगर आप D.EL.Ed करेंगे तो क्या क्या सुविधाएं हैं जो आपको नहीं मिलेंगी और क्या क्या सुविधाएं हैं जो अगर आप B.Ed करेंगे तो मिलेंगे। यानी दोनों में बेटर कौन है, क्या D.EL.Ed अच्छा है या फिर B.Ed अच्छा है। यानी अगर आप जो अभी D.EL.Ed का Admission अभी हो रहा है, एंट्रेंस जो भी बच्चे एग्जाम दिए हैं वो अभी ऑनलाइन जो है कि कॉलेज का चयन कर रहे हैं, काउंसलिंग कर रहे हैं या काउंसलिंग कर चुके हैं, तो उन बच्चों के द्वारा ऐसा सवाल आ रहा है, क्या सर D.EL.Ed जो हम लोग कर रहे हैं या फिर D.EL.Ed में Admission ले रहे हैं क्या ये सही है? क्या हमें D.EL.Ed में वाकई में हमें Admission लेना चाहिए या फिर कुछ हम हमारे द्वारा कुछ तो गलती तो हो ही हो नहीं गया है? तो इसी विषय में आज हम बात करेंगे। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका मोहम्मद जमील और आप देख रहे हैं INDIAN ENGLISH SCHOOL FARKIYA। अगर आप हमारे चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि D.EL.Ed से संबंधित या B.Ed से संबंधित या फिर कोई भी जॉब से संबंधित वीडियोस जो भी मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करेंगे। दे, देखिए दोस्तों, असल बात है D.EL.Ed का मतलब होता है प्राइमरी टीचर। जैसे कि अगर आप D.EL.Ed करते हैं तो आपको कक्षा एक से लेकर के पाँच तक जो है टीचर बनने के एलिजिबिलिटी आपके अंदर में आ जाती है। यानी जैसे कि आप D.EL.Ed करेंगे, D.EL.Ed करने के बाद में TET का एग्जाम पास करेंगे, फिर Super TET का एग्जाम पास करेंगे, तो आप जो है कि कक्षा एक से लेकर के पाँच तक पढ़ाने के काबिल होंगे, आपको एलिजिबिलिटी मिल जाएगी। अभी जो है कि अपर प्राइमरी टीचर तक एलिजिबिलिटी मिल गई है D.EL.Ed वालों को। यानी अगर आप D.EL.Ed करते हैं तो आपको जो है एक से लेकर के आठ तक आपको पढ़ाने का एलिजिबिलिटी आपके अंदर में आ जाएगी, आप पढ़ा सकते हैं बच्चों को। लेकिन अगर आप चाहेंगे कि भाई हम आठ से ऊपर, यानी कि अगर हम कक्षा एक से लेकर के बात करें बारहवीं तक की, तो आप पढ़ाने के लिए एलिजिबल नहीं हैं। यानी D.EL.Ed जो भी करेंगे वो सीमित हैं कक्षा एक से लेकर के आठवीं तक। अगर आप जो कक्षा एक से लेकर के बारहवीं तक पढ़ाना चाहते हैं तो आपको D.EL.Ed कर, करना नहीं पड़ेगा, आपको B.Ed करना पड़ेगा। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इंटर करने के बाद में आपको ग्रेजुएशन करना होगा। ग्रेजुएशन करने के बाद जो है आप B.Ed करेंगे। B.Ed करने के बाद में फिर आपको TET का एग्जाम पास करना होगा। TET देखिए, TET दो तरह का होता है, समझे, एक होता है आपका जूनियर और एक होता है सीनियर। तो आपको जो है कि सीनियर का जो है कि TET एग्जाम पास करना पड़ेगा, फिर आपको Super TET, उसके बाद में फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे कक्षा एक से लेकर के बारहवीं तक को पढ़ाने के लिए। अगर आप DELEd कॉलेज चुने हैं, DELEd Admission किए हैं, तो आप सिर्फ सीमित हैं अपर प्राइमरी बच्चों को पढ़ाने तक, यानी कक्षा एक से लेकर के आठ तक ही एलिजिबल आप हैं पढ़ाने के लिए। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? तो उससे कोई टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। आप DELEd करने के बाद में फिर अगर आप B.Ed करना चाहते हैं तो उसका भी आपको चांस मिलेगा, यानी आप DELEd कर लीजिएगा, फिर उसके बाद में ग्रेजुएशन करने के बाद में फिर आप B.Ed में Admission ले सकते हैं। ठीक है, तो उसके बाद में आपका रास्ता खुल जाता है। ऐसा नहीं है कि आप DELEd अगर कर लेंगे तो आपको B.Ed करने का मौका नहीं मिलेगा, नहीं, आप DELEd करेंगे उसके बाद में अगर आप चाहेंगे कि भाई हम B.Ed भी करना चाहते हैं तो आपका रास्ता खुल जाता है। ये भी बहुत सारे बच्चों के द्वारा सवाल किया गया है, क्या सर हम अगर DELEd करेंगे तो क्या हमें B.Ed करने के लिए मौका नहीं मिलेगा? नहीं, ऐसी बात नहीं है। अगर आप DELEd करते हैं तो उसके बाद आप B.Ed भी कर सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो आपके जो है कि आगे में आपका जो है रास्ता खुल जाता है। तो I hope आपको हर चीज़ समझ में आ गई होगी। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, हमारे वीडियोस को लाइक करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.